हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग दोस्तों में विश्याल आप सबका स्वागत करता हूँ आपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बैल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करें जब भी हम कुई नई वीडियो बनाया करें तो दूस्तों आज की जो वीडियो है बहुत अमेजिंग होने वाली है आज की वीडियो बहुत इंटरस्टिंग है तो आपको जरा से भी इसकिप नहीं करना इस वीडियो को अगर आप जरा सा भी skip करेंगे तो काफी कुछ miss कर जाएंगे आज मैं आपको बताने वाला हूँ WhatsApp के कुछ ऐसे features कुछ ऐसी settings जिनको आप use नहीं करते हैं daily basis पे लेकिन use करना बहुत जरूरी है और might be वो settings आपको पता ना भी हो कुछ लोगों को पता होगी लेकिन कुछ लोगों को पता नहीं होगी तो कुछ settings मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो सबसे पहली setting जिसे हम बोलेंगे mark read या फिर mark as unread ओके दोस्तो ये क्या setting है मैं आपको बताता हूँ दोस्तो इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या करना होगा अपना WhatsApp खोल लेना है चलिए दोस्तो सबसे पहले मैं अपना WhatsApp खोल लेता हूँ दोस्तो यहाँ पे कुछ messages मेरे को आते हैं तो मैं उनको mark as read कर सकता हूँ बिना उनको पड़े जैसे कि आपके पास बहुत सारे message आते हैं और आप किसी को royal ignore करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं उन messages को mark as read कर सकते हैं ओके दोस्तो कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ अभी मेरे पास दोस्तो ऐसा कोई message नहीं है चलिए मैं इसको select कर लेता हूँ यहाँ पर जैसे select कर ते हूँ यहाँ पर three dot पर जाना है ओके दोस्तो यहाँ पर message आया है mark as unread तो मैं इसको mark as unread कर सकता हूँ क्योंकि इसके message मैं already पढ़ चुका हूँ अगर मेरे पास इस बंदे का message आया हूता तो मैं इसे select करके mark as read कर देता अभी मैं इसे Mark as Unread कर दूँगा तो ये इस तरीके से Green Dot हो जाएगा इसको आप किसी भी परपस के लिए यूज कर सकते हैं अब Mark as Read करना है तो आप Mark as Read भी कर सकते हैं इसे Select कर गए तो इस तरीके से आप इसे Select कर सकते हैं तो बहुत option है बहुत अच्छा option है अगर आप करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं तो के दोस्तो Mark as Read कर सकते हैं बहुत सारे लोगों के Message जो आपको आते हैं उनको आप Royal Ignore कर सकते हैं अब इस Settings से रटके कुछ और Settings बताते हैं दोस्तो एक Settings ऐसी है जिसमें आप क्या कर सकते हैं किसी का भी Message पढ़ लेंगे और इस बंदे को पता नहीं चलेगा यह setting दोस्तों आपको क्या करना होगा यह setting whatsapp की नहीं यह setting आपके phone की है क्या setting है दोस्तों अगर आपके पास किसी का भी message आता है तो आप क्या कर सकते हैं आप अपना airplane mode on कर सकते हैं और जैसे यह airplane mode on करेंगे उसके बादा WhatsApp खुलके उस बन देगा message पढ़ सकते हैं इससे क्या होगा आप online आभी जाएंगे message भी पढ़ लेंगे लेकिन सामने बाले को पता नहीं चलेगा तो ये बहुत अच्छी setting है जिसके बारे में बहुत कम लोग इसे use करते हैं कुछ लोग option बताते हैं different app यूज करने का जिसके बारे मैं भी बता चुका हूँ तो आप चाहें तो उन app को use कर सकते हैं जिससे आप दूसरों के message पढ़ सकते हैं उनको पता नहीं चलेगा लेकिन in case अगर आप कोई app use करना नहीं चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं आप ये काम कर सकते हैं aeroplane mode on कीजिएगा message पढ़िएगा और उसे side screen से हटाना बहुत जरूरी है दोस्तो safe side के लिए ओके दोस्तो उसे हटा देंगे और उसके बाद क्या हो जाएगा उसके बाद message आप पढ़ सकते हैं और सामने वाले को पता नहीं चलेगा ओके दोस्तो ये हुई हमारी दूसरी setting अब दोस्तो कुछ एक ऐसी setting के बारे में बात करते हैं जिसके बारे में शायद आपको पता हो भी और या फिर ना भी हो दोस्तो अब क्या होता है अगर आप in case कोई chatting को अपनी hide करना चाहते हैं लेकिन उसे delete नहीं करना चाहते तो ये एक option होता है archive का जिसके बारे में आपना सुना होगा लेकिन WhatsApp पे वह बहुत कम लोग इसे use करते हैं दोस्तो एक survey में बताया गया है archive का option वोटसेपे use तो किया जाता है लेकिन उतना use नहीं किया जाता है जितना Gmail वगेरा पर use किया जाता है तो आप मैं बताता हूं दोस्तों वो कैसे use करते हैं वैसे कि आपको पता होगा ऐसा जरूरी नहीं है यह पता ना हो तो आपको क्या करना है दोस्तों जैसे कि मुझे यह आपकी कोई girlfriend है इस तरीके से आप select कर सकते हैं ओके दोस्तों और चाहते हैं family से उसकी conversation छुपाना किसी भी privacy के उससे तो आप इसे archive कर सक सकते हैं उस चीज को सिर्फ search करके आप इसे बापस ला सकते हैं जैसे कि मैंने hide की यह बंदे की ओके दोस्तों अब मैं क्या कर सकता हूं इसे अनार्काइब कर सकता हूं ओके दोस्तों यहां पर option है अनार्काइब chat का तो इस तरीके से यह हमारी एक different setting है जिसे आप use कर सकते ह हैं ओके दोस्तों अब दोस्तों कुछ और setting के बारे में बात करते है setting number 4 setting number 4 यह है दोस्तों जैसे कि अगर आपको किसी को pin करना है का मतलब है आप उसे message करना चाहते हैं और उसकी chat को उपर लाना चाहते हैं यानि कि यह देखिए चौथे नंबर की chat मुझे दिखाई दे रही है लेकिन मैं चाहता हूं कि जब भी मैं WhatsApp पे वापिस आऊ तो इसकी chat मुझे सबसे उपर दिखाई दे उपर दिखाई दे यानि कि मैं इसे pin कर दूँ और मुझे याद रहे कि मुझे इसे reply देना है तो मैं क्या करूंगा इस chat को यहां से जाके यहां पे जाके sorry दोस्तों यहां पिन का option है इसे इस तरीके से pin करूंगा और यह उपर आ जाएगी ओके दोस्तों अब यहां से चले जाएंगे यहां से बाप पादेमन सैटिंग है यह ओके दोस्तों तो बहुत अच्छी अच्छी सैटिंग्स आपको देखने को मिल जाती है यहां पर दोस्तों जो आप देख सकते हैं easily ओके दोस्तों तो यूज कीजिए गा दोस्तों इन सैटिंग्स को जो की काफी फायदेमन्द हो सकती है अगर आपको यहां पर दोस्तों बहुत दोस्तों यह चीज आप आपको बता देता हूं दोस्तों आपको यहाँ पर यह सेलेक्ट करना है और यहाँ पर इस तरीके से आप म्यूट नोटिफिकेशन कर सकते हैं ओके दोस्तो आठ गंटे के लिए एक वीक के लिए या एक साल के लिए यह आप में डिपेंड है तो यह कुछ ऐसी सेलेक्स हैं जिनको बहुत कम लोग यूज करते हैं लेकिन यूज करना चाहिए जोगी बहुत अच्छी सेलेक्स है तो यूज कीजिये गशी लगी होगी है है ड conducted match को इस अपको यसके साथ उमीद है और दोस्तों वीडियों को पसंद आता हूँ एपस के बारे में और सेटिंग्स वगेरा वीडियो के बारे में तो बहुत जल में लेंगे में आपको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए दोस्तों